Hey everyone, welcome back. आज के इस वीडियो से हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे Functions के बारे में। अगर आपको पहले से पता है Functions क्या होते हैं तो आप इस वीडियो को टोटली स्किप कर सकते हैं। ये वीडियो मैं उनके लिए बना रहा हूँ जो कंप्लीट बिगिनर्स है, जिन्होंने आज तक Functions नहीं बनाए। और एक और चीज़, JavaScript में Functions बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो मैं चाहूँगा कि आपको सब कुछ अच्छे से समझ आए, तो इसलिए आज के इस वीडियो में काफ़ी बेसिक कवर करूँगा। उसके बाद हम अलग से Functions के बारे में बात करेंगे, हायर ऑर्डर Functions और एरो Functions, होस्टिंग, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। बट आज के इस वीडियो में हम काफ़ी बेसिक चीज़ जानेंगे कि Functions होते हैं क्या, उन्हें क्यों बनाते हैं और कैसे बनाते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। देखिए, Functions इन JavaScript. Function से हम क्या कर सकते हैं, हम रीयूजेबल कोड लिख सकते हैं बार बार, ठीक है। फॉर एग्जांपल, आपको तीन नंबर का सम करना है और बार बार करना है, ओके, तो आप उसके लिए क्या कर सकते हैं, फंक्शन बना सकते हैं। अब फंक्शन दिखता कैसा है वो देखते हैं। देखिए, आपने क्या किया, सम थ्री लिखा, उसके बाद तीन नंबर उसमें पास कर दिए, तो वो फंक्शन क्या करेगा, आपको इन तीन नंबर का सम करके दे देगा रिजल्ट, ठीक है। ऐसे अगर आप सम थ्री नाम के Functions में तीन नंबर पास करेंगे तो रिजल्ट दे देगा, इन तीनों नंबर को ऐड करेगा और उससे उसका रिजल्ट दे देगा। ओके, तो कुछ इस तरह से Functions दिखते हैं। और फॉर एग्जांपल आपको फंक्शन बनाना है इजी वन, इजी वन नाम का फंक्शन क्या करेगा, एक नंबर लेगा और आपको बता देगा कि ये ट्रू है या नहीं है, क्या ये नंबर इवन है या नहीं है। ओके, फॉर एग्जांपल आपने ग्रीट नाम का फंक्शन बनाया जो लेगा एक स्ट्रिंग लेगा और क्या करेगा, आपको कुछ इस तरह का मैसेज देगा, hello Harshit good morning. Okay, तो कुछ ऐसे फंक्शन हम कैसे बनाएंगे उसकी बात करते हैं। ओके, तो Functions बनाने का सिंटैक्स देखते हैं। तो JavaScript में Functions कई तरह के होते हैं, फंक्शन डिक्लेरेशन, फंक्शन एक्सप्रेशन, उसके बाद हम बात करते हैं एरो Functions की, हायर ऑर्डर Functions की, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। बट आज हम बात करेंगे बेसिक फंक्शन हम कैसे बनाते हैं। ओके, उस सबसे पहले आपको करना क्या है, फंक्शन कीवर्ड लिखना है। ओके, उसके बाद अपने फंक्शन का नाम देना है। फॉर एग्जांपल मेरे फंक्शन का नाम है सम थ्री। ओके, उसके बाद अब सम थ्री नाम का फंक्शन, अब सम थ्री नाम का फंक्शन सोचना है आपको, सम थ्री नाम का फंक्शन करेगा क्या। सम थ्री नाम का फंक्शन मेरे लिए तीन नंबर लेगा, मतलब कि इसको चाहिए तीन नंबर, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे तीन नाम लिखने हैं वेरिएबल के, और ये नाम आप कुछ भी लिख सकते हैं, A B C X Y Z, कुछ भी लिख सकते हैं। पर मैं यहाँ पे लिखता हूँ नम वन, नम टू और नम थ्री। ओके, तो फंक्शन में क्या किया, तीन नंबर लिए। ओके, तो यहाँ पे आप num one, num two, num three, यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं, it's up to you. और यहाँ पे जहाँ पे मैंने सम थ्री लिखा है, यहाँ पे ये फंक्शन का नाम है, फंक्शन का नाम आप कुछ भी दे सकते हैं। ओके, अब मेरा फंक्शन क्या लेगा, तीन नंबर लेगा, ठीक है। अब फंक्शन की बॉडी स्टार्ट करनी है। फंक्शन की बॉडी स्टार्ट करने के लिए मैं यहाँ पे लगाऊंगा करली ब्रेसिस। अब करली ब्रेसिस के अंदर मुझे अपने फंक्शन से काम करवाना है। ओके, तो अब मेरा फंक्शन क्या करेगा, मेरा फंक्शन एज आ इनपुट लेगा तीन नंबर। ओके, और फंक्शन, हमारा फंक्शन हमें क्या देगा, कुछ काम करके देगा, तो हमें कुछ रिटर्न देगा, तो रिटर्न वैल्यू देगा हमें वो। तो यहाँ पे रिटर्न कीवर्ड लिखूंगा, उसके बाद स्पेस। तो आप यहाँ पे अपना काम कर सकते हैं जो भी आपका फंक्शन करेगा। ओके, फॉर एग्जांपल यहाँ पे num one plus num two plus num three okay तो इसका मतलब क्या है, मैंने एक फंक्शन बनाया जिस फंक्शन का नाम था सम थ्री। ये फंक्शन को क्या चाहिए, तीन नंबर चाहिए, तो ये फंक्शन तीन नंबर लेगा और मुझे आउटपुट में दे देगा उन तीनों का सम। ओके, अब अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आप सेमीकोलन लगा सकते हैं। अब यहाँ पे क्या करना है, अब इस फंक्शन को करना है कॉल। अब यहाँ पे जो मैंने दिखा ना, ये फंक्शन कॉल किया मैंने, अब ये फंक्शन डिफाइन किया मैंने, ठीक है, फंक्शन डिफाइन किया। अब करना है फंक्शन को कॉल, अब फंक्शन से अपना काम करवाना है, तो वो काम कैसे होगा वो देखते हैं। उसके बाद सम थ्री, सम थ्री नाम का फंक्शन मैंने कॉल किया। उसके बाद इसमें पास करना है मुझे तीन नंबर। अब मैं तीन नंबर कुछ भी पास कर सकता हूँ। अब यही कोड मैं सेम डिटो लिख देता हूँ यहाँ पे, इसको मैं कॉपी करता हूँ यहाँ से, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे मैंने क्या किया, सम थ्री नाम का फंक्शन कॉल किया। अब मैं इसको सेव करूँगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई आउटपुट आउटपुट नहीं आ रही। अब हो क्या रहा है, ये फंक्शन मुझे सम तो दे रहा है, मतलब मुझे num one plus num two plus num three दे रहा है, बट मैं उसको कहीं पे प्रिंट नहीं कर रहा। तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, इसको एक वेरिएबल में स्टोर करा सकता हूँ। For example let total equals to, तो टोटल नाम का वेरिएबल बनाया, उसमें स्टोर हो जाएगा जो ये सम रिटर्न कर रहा है, सम थ्री रिटर्न कर रहा है। ओके, उसके बाद मैं क्या कर सकता हूँ, कंसोल डॉट लॉग, यहाँ पे मैं टोटल को प्रिंट करा सकता हूँ। देखिए क्या कर रहा है, इस फंक्शन क्या कर रहा है, ये तीनों नंबर का सम कर रहा है, फिफ्टीन आउटपुट देगा, उस आउटपुट को टोटल में स्टोर करेगा, ठीक है, और मैं टोटल में जो भी स्टोर होगा मैं उसको करा रहा हूँ प्रिंट। तो देख सकते हैं फिफ्टीन आंसर आ रहा है मेरे पास यहाँ पे। ओके, और फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं सम को, सम की वैल्यूज़ को चेंज करता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे अब आना चाहिए इलेवन। ओके, तो ये होता है फंक्शन। अब कुछ टर्मिनल, कुछ टर्म्स के बारे में बात करते हैं। देखिए जब फंक्शंस को, ये फंक्शन काम कैसे करे, देखिए ये फंक्शन हुआ कॉल, यहाँ पे फोर नम वन की वैल्यू हो चुकी है फोर जब मैंने फंक्शन को कॉल किया, नम टू की वैल्यू हो चुकी है वन और नम थ्री की वैल्यू हो चुकी है सिक्स। तो मैंने नीचे क्या किया, फंक्शंस के अंदर क्या हुआ है फिर num one num two num three, इन तीनों की वैल्यू क्या हो चुकी है फोर, नम वन फोर था प्लस हो जाएगा वन, नम टू क्योंकि वन था, उसके बाद नम थ्री सिक्स था तो प्लस हो जाएगा, तो तीनों प्लस हो जाएंगे और मेरे पास आउटपुट आ जाएगा इलेवन। ओके, तो कुछ इस तरह से फंक्शंस काम करते हैं। और आप डायरेक्टली यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग कर सकते हैं, यहाँ पे आपको अलग से वेरिएबल में स्टोर करने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे भी कर सकते हैं। यहाँ पे अगर मैं करूँगा तो सेम रिजल्ट आएगा मेरे पास। ओके, और यहाँ पे एक और चीज़, यहाँ पे जैसे हमने यहाँ पे फोर वन सिक्स नंबर पास किए, वैसे आप कोई फॉर एग्जांपल आपके पास तीन वेरिएबल थे, लेट नम वन, या इस इन वेरिएबल का नाम कुछ भी हो सकता है। For example x, x equals to four, let y equals to five, और उसके बाद let Z equals to one for example okay और यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, इंस्टेड कि मैं number hard coded values pass करूँ, मैं यहाँ पे वेरिएबल्स को भी पास कर सकता हूँ, x comma y comma z. अब क्या होगा, एक्स की वैल्यू क्या है फोर, वाई की क्या है फाइव, जी की क्या है वन, ठीक है। तो मैंने क्या पास किया यहाँ पे फोर फाइव वन। जब फंक्शन कॉल होगा तब क्या होगा, नम वन की वैल्यू हो जाएगी फोर, नम टू की वैल्यू हो जाएगी फाइव, नम थ्री की वैल्यू हो जाएगी वन, और num one plus num two plus num three plus plus हो जाएगा तो मेरे पास आउटपुट आ जाएगी टेन आ जाएगी आउटपुट, ओके। और यहाँ पे आप ऐसे सेम सेम वेरिएबल नेम भी यूज़ कर सकते हैं, ओके। यहाँ पे आप नम वन यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे आप नम टू यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे आप नम थ्री यूज़ कर सकते हैं, ओके। सॉरी, यहाँ यहाँ पे भी मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे भी नम वन और यहाँ पे भी नम टू और यहाँ पे भी नम थ्री, ओके। तो यहाँ पे मेरे पास आउटपुट आ जाएगी टेन, ओके, ऑल राइट। तो यहाँ पे मैं पहले की तरह एक्स वाई जी कर देता हूँ। अब यहाँ पे कुछ बात करते हैं। अब यहाँ पे जब मैंने फंक्शन को डिफाइन किया, जब मैंने फंक्शन डिफाइन किया तो नम वन, नम टू और नम थ्री इनको बोलेंगे पैरामीटर्स। क्या बोलेंगे इनको? पैरामीटर्स। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे पैरामीटर्स। नम वन और नम टू नम थ्री, ये क्या है, ये हम कहेंगे कि ये कितने पैरामीटर्स हैं, तीन पैरामीटर्स हैं यहाँ पे, ओके। और यहाँ पे जब हमने फंक्शन को कॉल किया, जब फंक्शन को हम कॉल करते हैं इनको बोलते हैं आर्गूमेंट्स। इनको क्या बोलते हैं? आर्गूमेंट्स। एक्स वाई और जी क्या है, एक्स वाई जी वेरिएबल है और हमने क्या पास किया फंक्शन में, तीन आर्गूमेंट पास किए, तो क्या बोलते हैं इनको? आर्गूमेंट्स, ओके। या जब फंक्शन डिफाइन करते हैं तो पैरामीटर्स बोलते हैं, जब फंक्शन कॉल करते हैं तब उसको बोलते हैं आर्गूमेंट्स, ओके। तो ये होता है फंक्शन, इस तरह से फंक्शन काम करता है, ओके। और फंक्शन में जाओ, यहाँ पे रिटर्न लिखा, यहाँ पे ज़रूरी नहीं है सिर्फ एक ही लाइन रिटर्न लिखनी है, यहाँ पे हम बहुत कुछ लिख सकते हैं, यहाँ पे if else condition लगा सकते हैं और बहुत कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन हम बना सकते हैं यहाँ पे, ओके। तो ये था एक फंक्शन का एग्जाम्पल, ओके। I hope आपको समझ आ चुका होगा कि ये फंक्शन काम कैसे करते हैं। और ये काफ़ी सिंपल फंक्शन है और इस फंक्शन के लिए मुझे अलग से यहाँ पे हार्ड वेरिएबल्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, तो मैं यहाँ पे हटा देता हूँ इसको और यहाँ पे नॉर्मल वैल्यूज़ को पास कर देता हूँ, ओके। तो फोर्टीन आंसर आना चाहिए, ओके। तो यह है फंक्शन, एक फंक्शन हमने बना लिया। अब एक फंक्शन और बनाएंगे हम, इजी वन, ओके। तो फं-, तो फंक्शन एक फाइल में हम कितने मर्जी फंक्शन हम बना सकते हैं। और एक और चीज़, यहाँ पे हम फंक्शन कॉल कर रहे थे ना, यहाँ पे इस फाइल के अंदर, फाइल डॉट जे एस के अंदर, ज़रूरी नहीं आपको फंक्शन यहाँ पे कॉल करना है। ये JavaScript की फाइल मेरी इस index dot H T M L file के साथ लिंक है, तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली कंसोल में जाके फंक्शन को कॉल कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल सम थ्री, और यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ टू कॉमा थ्री कॉमा फोर, तो ये मुझे डायरेक्ट आउटपुट दे देगा यहाँ पे। तो कंसोल क्या करता है, कंसोल मुझे डायरेक्ट आउटपुट देता है। कुछ भी लिखूंगा मैं यहाँ पे, फॉर एग्जांपल फाइव प्लस फाइव, तो उसका आंसर दे देगा टेन। यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे कुछ भी लिखूंगा तो कंसोल मुझे डायरेक्ट आउटपुट देगा। और यहाँ पे मैं इसको कंसोल को क्लियर करने के लिए कंट्रोल एल प्रेस कर सकता हूँ, ओके।
और यह था फंक्शन। आई होप आपको समझ आ चुका होगा फंक्शन। अब ये फंक्शन बन चुका है। अब इस फंक्शन को आप जितना मर्जी बार यूज़ कीजिए, इस फाइल में जहाँ मर्जी यूज़ कीजिए, बस ये फंक्शन है आपके पास अब। ओके, ऑल राइट, अब एक और फंक्शन बनाते हैं इजी वन। तो सबसे पहले आपको वही काम करना है, फंक्शन लिखना है, उसके बाद सम थ्री, और सॉरी फंक्शन का नाम, फंक्शन का नाम रखना है फॉर एग्जांपल मुझे इजी वन। अब ये function as a as a input क्या लेगा, एक नंबर लेगा। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे कोई भी नाम लिख सकता हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ नम। ओके, उसके बाद मुझे करना क्या है, यहाँ पे यहाँ पे चेक करना है क्या इवन है कि नहीं। तो मैं क्या क्या करूँगा, इफ़ यहाँ पे इफ़ नम अगर ये टू से डिवाइड हो गई, अगर इसका रिमाइंडर आ गया ज़ीरो, ओके, तो मैं रिटर्न करूँगा, तो मैं रिटर्न करूँगा ट्रू, मतलब इवन है। अगर ऐसा ना हुआ तो मैं रिटर्न करूँगा फॉल्स। ओके, ऑलराइट, अब क्या करते हैं, इस फंक्शन को यूज़ करके देखते हैं। ये फंक्शन बन चुका है, काफ़ी सिंपल फंक्शन था। अब मैं क्या करता हूँ, इज़ इवन नाम का मैं फिर से वही काम करता हूँ, यहाँ से उठाता हूँ इसको और यहाँ से इसको पेस्ट कर देता हूँ और अब देखता हूँ तो अभी कोई आउटपुट नहीं आ रही। मैं इसको प्रिंट करा देता हूँ जो भी इसकी आउटपुट होगी, कंसोल डॉट लॉग। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्रू आ रहा है। अगर मैं इसकी वैल्यू चेंज कर दूंगा थ्री तो यहाँ पे आ जाएगा फॉल्स आ जाएगा। ओके, कुछ इस तरह से फंक्शन काम करेगा। अभी यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमने इफ़ कंडीशन लिखी, एल्स कंडीशन लिखी। ओके, अब इस फंक्शन को मैं और छोटा कर सकता हूँ। छोटा देखते हैं कैसे कर सकते हैं। मैं क्या कर सकता हूँ, ये जो फंक्शन है ना इज़ इवन टू, मतलब कि फंक्शन का नाम चेंज कर रहा हूँ मैं, काम सेम करेगा, बट इसको मैं छोटा करके दिखाता हूँ आपको। जहाँ पे आपने इफ़ कंडीशन लगाई, यहाँ पे एल्स लगाई, यहाँ पे आपको एल्स लिखने की ज़रूरत नहीं है। ओके, एल्स लिखने की ज़रूरत क्यों नहीं है मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पे देखिए एल्स लिखने की ज़रूरत क्यों नहीं है। अब यहाँ पे अगर नंबर टू से डिवाइड हो गया ज़ीरो आ गया रिमाइंडर, मतलब इवन है। अगर इवन है तो वो डायरेक्टली ट्रू रिटर्न कर देगा और हमारी एग्जीक्यूशन होगी वो इस फंक्शन के बाहर जंप कर जाएगी। ओके, बस यहीं पे हमारा कोड ख़त्म हो जाएगा फंक्शन का। ओके, बट अगर यहाँ पे ये नंबर ट्रू नहीं है, मतलब यहाँ पे ये कंडीशन अगर फॉल्स नहीं हुई तो इसके अंदर वाला कोड नहीं चलेगा, तो उसके बाद फॉल्स रिटर्न कर देगा ये। ओके, अगर मैं इज इवन टू नाम का फंक्शन अब कॉल करता हूँ, और मैं कौन सा फंक्शन कॉल करूँ, इज इवन टू, अगर मैं इसको देखूँ तो सेम काम कर रहा है फॉल्स, और यहाँ पे बिल्कुल सही काम करेगा ट्रू। ओके, और यहाँ पे एक और फंक्शन बना लेता हूँ मैं, इसको और छोटा कर देता हूँ मैं। और छोटा कैसे करूँगा मैं, यहाँ पे फंक्शन का नाम रख लेता हूँ मैं इज इवन थ्री। ओके, और यहाँ पे क्या करता हूँ मैं, यहाँ पे यहाँ पे मुझे ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, मुझे यहाँ पे इफ़ कंडीशन लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। मैं आपको बताता हूँ ऐसा क्यों। देखिए, तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख सकता हूँ रिटर्न Num modulo two equals to zero okay अब is even three नाम का फ़ंक्शन कॉल करता हूँ और फिर समझाता हूँ ये कोड काम कैसे कर रहा है। ये बिल्कुल सही काम कर रहा है is even three नाम का फ़ंक्शन। अगर मैं फोर पास करूँ तो ट्रू आ रहा है, अगर मैं यहाँ पे थ्री पास करूँगा तो यहाँ पे फॉल्स आएगा। अब ये काम कैसे कर रहा है, देखिए ये कंडीशन लिखी हुई है, ठीक है। अब ये कंडीशन की इवेल्युएशन होगी, ठीक है। अगर मैं इस कंडीशन को डायरेक्ट यहाँ पे लिखूँ ना, डायरेक्ट अगर मैं कुछ इस तरह से लिखूँ, अगर मैं ये कंडीशन की वैल्यूएशन या तो ट्रू होगी या फॉल्स होगी, ठीक है। अगर ट्रू होगी तो रिटर्न ट्रू हो जाएगा, अगर फॉल्स होगा तो रिटर्न फॉल्स हो जाएगा, ओके। अगर आप डायरेक्ट कंसोल डॉट लॉग में लिखें, कंसोल डॉट लॉग, अगर यहाँ पे डायरेक्ट लिखें आप two modulo four modulo two equals to zero, तो यहाँ पे ये मुझे ट्रू देगा या फॉल्स देगा, ओके। तो यहाँ पे इसकी इवेल्युएशन हो रही है, ये जो मैंने लिखा है स्टेटमेंट, इसकी इवेल्युएशन हो रही है। इसकी इवेल्युएशन या तो ट्रू होगी या फॉल्स होगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं ट्रू आ रहा है ये कंसोल डॉट लॉग करके। अगर मैं यहाँ पे यहाँ पे थ्री लिख दूंगा तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे फॉल्स आएगा। तो सेम काम यहीं पे हो रहा है, इसकी वैल्यूएशन हो रही है, या तो ट्रू होगा या फॉल्स होगा, वही मेरे पास रिटर्न हो जाएगा, ओके। I hope आपको समझ आ चुका होगा ये काम कैसे हो रहा है। तो मैं इस लाइन को हटा देता हूँ और I hope आपको समझ आ चुका होगा ये काम हो कैसे रहा है, ओके। अब एक और फंक्शन है मेरे पास, फंक्शन का नाम है ग्रीट, ठीक है। तो ये ग्रीट फंक्शन क्या करेगा, तो फंक्शन बनाता हूँ मैं ग्रीट, ओके। और ये फंक्शन एज अ इनपुट लेगा, कोई भी नाम लेगा, फॉर एग्जांपल नेम, और यहाँ पे या या फॉर एग्जांपल यूज़र नेम लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, ओके। और उसके बाद मुझे करना क्या है, यहाँ पे रिटर्न करना है। तो यहाँ पे मैं टेम्पलेट स्ट्रिंग रिटर्न कर दूंगा और उसमें लिख दूंगा, क्या लिख दूंगा मैं, हेलो। उसके बाद प्लेस होल्डर में डाल दूंगा मैं यूज़र नेम का, जो भी यूज़र नेम होगा वो, उसके बाद कोमा, उसके बाद गुड मॉर्निंग, ओके ओके। तो कुछ इस तरह से अगर मैं क्या करूं, इस फंक्शन को कॉल करता हूं मैं ग्रीट नाम के फंक्शन को, और यहाँ पे क्या करता हूँ, नाम पास कर देता हूँ फॉर एग्जांपल हर्षित, और ये मुझे आउटपुट में कुछ देगा और जिसको मैं कर दूंगा प्रिंट करवा दूंगा कंसोल डॉट लॉग, और अभी कुछ इस तरह से प्रिंट हो जाएगा, okay. Hello Harshit good morning, okay. तो ये अलग अलग लाइन में आ रहा है क्योंकि ये विंडो छोटी है यहाँ पे साइड में, तो ये एक ही लाइन में आएगा, ओके। अब तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए एक ही लाइन में आएगा, ओके। तो ये था फंक्शन। अब यहाँ पे ये फंक्शन पैरामीटर ले रहा था कुछ, रिटर्न कर रहा था कुछ, ओके। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि आपको पैरामीटर पास करना ही करना है फंक्शन में, आप बिना इसके भी फंक्शन बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं फंक्शन का नाम रख देता हूँ सिंग हैप्पी बर्थडे कुछ भी, तो यहाँ पे एक भी पैरामीटर नहीं लिखूंगा मैं यहाँ पे। यहाँ पे मैं डायरेक्ट यहाँ पे फॉर एग्जांपल ज़रूरी नहीं आपको रिटर्न करना ही करना है। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे डायरेक्ट कंसोल डॉट लॉग कर सकते हैं, console dot log हैप्पी बर्थ, तो यहाँ पे तो यहाँ पे अगर मैं इस फंक्शन को कॉल करूँगा, देखिए अब मैं इसको यहाँ से कमेंट आउट कर देता हूँ ऊपर वाली लाइन को। अगर मैं यहाँ पे इसको कॉल करूँगा, for example sing happy birthday, sing, अब ये फंक्शन कुछ रिटर्न नहीं कर रहा, ये डायरेक्ट कंसोल डॉट लॉग पे प्रिंट करेगा। मैं इसको कॉल करूँगा तो डायरेक्ट क्या करेगा, ये डायरेक्ट कंसोल डॉट लॉग पे मेरे लिए लाइंस प्रिंट कर देगा। ओके, तो अगर फंक्शन रिटर्न, अगर कंसोल डॉट लॉग पे डायरेक्ट हो रहा है तो आपको रिटर्न करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये फंक्शन रिटर्न कुछ कर ही नहीं रहा। तो सॉरी, यहाँ पे अगर मैं कंसोल डॉट लॉग करूँ, कंसोल डॉट लॉग, तो यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग क्या करेगा, जो फंक्शन आउटपुट में देगा। अब ये फंक्शन आउटपुट में कुछ नहीं दे रहा, ये फंक्शन सिर्फ प्रिंट कर रहा है, तो यहाँ पे कुछ रिटर्न नहीं कर रहा, तो यहाँ पे अनडिफाइंड आ रहा है यहाँ पे मेरे पास। ओके, तो ये था फंक्शन। आई होप आपको समझ आ चुका होगा फंक्शंस क्या है और ये कैसे काम करते हैं। Okay, thank you so much guys for watching this video.